हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्जुन। इस वीडियो में बनाएंगे हम रफ स्केचेस, जिसको आप रैपिड स्केचेस बोलते हैं। उसमें हम थोड़ी सी शेड ऐड करते हैं इस बार, क्योंकि हर बार हम लाइनिंग में करते हैं और उसको थोड़ा सा हम एडवांस में लेके जाते हैं। उसमें आपको थोड़ा सा शेडिंग ऐड करनी है। जैसे आप कोई भी रेफरेंस लेते हैं, जैसे ये मैंने ली है, तो सबसे पहले फेस को देख लेना आपने कितने एरिया में आ रहा है, किस तरीके से उसकी मूवमेंट है, और उसको ड्रॉ करना है। बिल्कुल बेसिक पॉइंट से लेना है और उसकी वैल्यू सेट करनी है। जैसे यहाँ पे उसकी कैप डार्क है तो हमने उसकी कैप डार्क कर दी। फेस के फीचर्स ज़्यादा हम डिटेल में नहीं लेके जाएंगे, लेकिन उस फेस का जो एंगल है वो डिसाइड करेंगे कि किस एंगल को हम ड्रॉ कर रहे हैं। तो यहाँ पे हल्की सी शेड से काम ले रहे हैं। तो लाइनिंग जो है आपकी वो आउटलाइन और डिटेलिंग में थोड़ी सी काम आती है, लेकिन इसमें जो वैल्यूज़ शेडिंग है वो मैं आपको बता रहा हूँ इस स्केच में। जैसे कोई भी पॉइंट्स आप लेते हैं, जैसे स्किन टेक्सचर है तो स्किन में थोड़ा सा हल्की शेड है तो उसमें हल्का सा शेड दे सकते हैं ताकि वहाँ पे जो बियर्ड है उसकी वाइट है तो वो आपको थोड़ी सी दिख सके। जैसे आप रफ स्केचिंग करते हैं तो वहाँ पे हम इन चीज़ों के ऊपर ध्यान नहीं देते, हम सिर्फ लाइन ड्राइंग बनाते हैं और सिर्फ स्केच बनाते हैं। यहाँ पे आप थोड़ा सा अपना जो लेवल है वो अप करते हैं, थोड़ी सी वैल्यूज़ ऐड करते हैं। जैसे डार्क कैप होगी, स्किन का थोड़ा सा शेड हो गया, उसके बाद आपको वाइट बियर्ड दिखने स्टार्ट होगी और इसी से आप आगे का स्केच बनाते हैं। जैसे ये लाइनिंग में देख रहा हूँ, कुछ इस तरीके से एंगल बन रहा है, तो बिल्कुल रफ तरीके से हम देख रहे हैं। जैसे हम ज्योमेट्रिकल फॉर्म लेते हैं पहले वाले स्केचेस में, तो इसमें भी उसी तरीके से काम कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ वैल्यू को रखने के लिए हम शेड कर रहे हैं। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं इसमें कि आप पूरी स्केच की पहले ड्राइंग करें, उसके बाद भी शेड कर सकते हैं। अगर आपकी हैंडलिंग अच्छी है, आपको हैंडल करना आता है, तो ये टेक्निक है जिसको मैं साथ ही साथ फॉलो कर रहा हूँ। जब भी आप शेड करते हैं, स्केचिंग करते हैं, तो उसको साथ ही साथ वैल्यूज़ में डिवाइड कर सकते हैं। आप एक या दो शेड में उसको कंप्लीट कर सकते हैं जब भी आप स्केच बनाते हैं। तो ऐसे ही पहले इसकी ड्राइंग साथ ही साथ और हल्की सी शेड जैसे मैंने हैंड में की है, फेस में की है, तो इसी तरीके से साथ साथ जो एंगल बन रहे हैं जहाँ पे हमारी ड्राइंग बन रही है वो चीज़, जैसे ये चीज़ है तो यहाँ पे त्रिकोण बन रहा है तो इसको हम शेड कर रहे हैं, राइट। तो इसमें आपको स्केचिंग का पता चलेगा कि आपकी स्केचिंग कहाँ तक पहुँची है और स्टेप बाय स्टेप जो चीज़ों को सीख रहे हैं मैं अप लेवल लेके जा रहा हूँ। जैसे भी हमने लाइन ड्राइंग की है, फिर धीरे धीरे पार्ट की स्टडी भी कर रहे हैं और ये स्केचिंग के लेसन्स भी मैं रख रहा हूँ साथ में, ताकि आपकी जो प्रैक्टिस है आप कहीं से भी रेफरेंस देख के कर रहे हैं तो वो चीज़ आपको हेल्पफुल रहे।
तो जैसे ये न्यूज़पेपर है तो इस पर हम ज़्यादा डिटेल में नहीं लेके जाते, लेकिन जहाँ पे डार्क टोन है, जो वैल्यू है, वो यहाँ पे हल्की सी शेड कर रहे हैं। तो उससे आपको थोड़ा सा पता चलेगा कि यहाँ पे कुछ लिखा होगा या फिर ब्लैक एंड वाइट है, कौन सी चीज़ कहाँ पे डार्क बन रही है, लाइट बन रही है या फोल्ड बन रहे हैं। तो शेडिंग को हम लिमिटेड कर रहे हैं, यानी कि आपको प्रॉपर ड्राइंग नहीं करनी है इसकी, प्रॉपर हम ड्राइंग में नहीं जा रहे। ड्राइंग का मतलब होता है कि आपका पूरा sketch जैसा है वैसा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम उस चीज़ को थोड़ा सा बोल्ड कर रहे हैं, यानी कि आपका sketch भी बन रहा है और ये रफ sketch भी नहीं है, हल्की सी ड्राइंग की तरफ हमने स्टेप लिया है। इससे आपको नॉलेज मिलती है कलर्स की, जो कि वैल्यूज़ में काम करना सीख जाते हैं हम। तो उसके बाद आप कलर बड़ी अच्छे तरीके से फिल कर सकते हैं, कहाँ पे कौन सा डार्क आना है, लाइट आना है, मिडल में आना है। तो ये चीज़ों की नॉलेज हमें वैल्यूज़ से पता चलता है। तो यहाँ पे वैल्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है अपनी, जब भी हम स्केचिंग करते हैं, क्योंकि कोई भी काम करने से पहले हम sketch बनाते हैं, उसका रफ एक आइडिया होता है, फिर हमें कलर्स लाइट एंड डार्क की वैल्यूज़ की नॉलेज चाहिए होती है, उसके बाद हमारी कहीं जाके कंपोजिशंस बनती है या फिर हम कोई भी पेंटिंग में कलरिंग करना सीख जाते हैं। तो ये स्टेप्स जो हम कर रहे हैं रफ स्केचिंग के थ्रू, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं हमारी स्केचिंग में या फिर अपने वर्क को, स्किल को अच्छा करने के लिए। तो इन पे थोड़ा सा आपने गौर करना है। जैसे आप स्केचिंग कर रहे हैं तो आपको खुद को पता चलता होगा कि आपकी स्केचिंग को आगे कौन सा स्टेप चाहिए। तो ये सारे स्टेप्स रहते हैं। जब भी आप काम करते हैं तो स्केचिंग नहीं छोड़नी है, फिगर ड्राइंग करते रहना है। आपने जब भी कोई रेफरेंस उठानी है तो आपने थोड़ी सी वैल्यूज़ के बारे में काम करना है, जो भी कलर वैल्यू है। जैसे ब्लैक कैप है, उसके बाद ये उसका स्किन टेक्सचर आ गया, या फिर ये शूज़ थोड़ा सा हम ब्लैक कर रहे हैं, उसके थोड़े से ऑफ वाइट कपड़े हैं, लेकिन इसमें ज़रूरी नहीं है हमें कि उसमें शेड करना है, हम थोड़ा सा उसके फोल्ड पर शेड कर सकते हैं, ऐसे थोड़ा सा बोल्ड तरीके से, राइट। जैसे वो किसी जगह पे बैठे हुए हैं तो वहाँ पे हम थोड़ी सी शेड कर सकते हैं। यानी कि आपको अपने sketch को थोड़ा सा बैकग्राउंड से बाहर निकालना होता है। यानी कि अगर आप सिर्फ लाइन कर रहे हैं तो वो सिर्फ टू डी ऑब्जेक्ट बन जाता है आपका। जब आप थोड़ा सा शेड करते हैं तो उसमें थोड़ी सी वैल्यूज़ आ जाती हैं, आपका sketch जो है हल्का सा थ्री डी लगने लगता है। तो यही चीज़ें आपको देखनी है, या तो शेडो में, जैसे यहाँ पे इसकी शेड आ रही है तो शेडो में हल्की सी बना रहा हूँ, तो इससे आपकी जो स्केचिंग में इम्प्रूवमेंट है वो आपको दिखनी स्टार्ट हो जाएगी खुद को।
तो जितनी भी आप स्केचिंग कर रहे हैं, जो भी आप sketch बना रहे हैं, आपको लगना चाहिए कि आपने पहले क्या sketch बनाया था, उसके बाद कौन से बनाए हैं, तो अभी आप किस स्टेज पे पहुँचे हैं। आपको शेडिंग करना नहीं आता या फिर कोई भी टोन्स फिल करना नहीं आता तो वहाँ तक आपने नहीं जाना ज़्यादा। आपने सिर्फ एक वैल्यू पकड़नी है, जैसे कैप है तो डार्क है, जैसे ये बैकग्राउंड है यहाँ से तो हल्का सा आपने वहाँ पे डार्क लगाना है, तो ऐसी चीज़ों को पकड़ना है पहले, राइट। धीरे धीरे हम डिटेल में आते हैं, मतलब मैं उसी तरीके से वीडियो डालने की कोशिश कर रहा हूँ। ऐसे मैं बहुत डिटेलिंग में वीडियो डाल दूँगा लेकिन उसमें ज़्यादा नॉलेज नहीं मिलेगी, हम ज़्यादा सीख नहीं पाएंगे। तो स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को सीखना है। जैसे आपने हल्का सा अपने वर्क को पहले तो बोल्ड लेके आना है, आपने बड़ी बड़ी चीज़ें साइडों पे देखनी है, जैसे ये वाले पॉइंट्स हो गए बैकग्राउंड में, बैकग्राउंड डार्क है या लाइट है वहाँ पे शेड करना स्टार्ट कर दिया। आपके पेंसिल चलाने का तरीका, आपकी शेड समझने का तरीका, ये पता चल जाएगा आपको। उसके बाद आप धीरे धीरे जो मेन फिगर बना रहे हैं, जो मेन पार्ट बना रहे हैं, उसकी जो शेडिंग है, जो टोन है, आपने दो या तीन के अंदर ही आपने डिवाइड करनी है। या तो बहुत ज़्यादा जहाँ पे डार्क है तो वहाँ पे हल्की सी डार्क रखनी है, एक्स्ट्रा डार्क कहीं पे आपने यूज़ नहीं करना। लेकिन उसको देख लेना आपने कि मिडल टोन और जो स्टार्टिंग वाली टोन है, वाइट और डार्क टोन, इन तीनों टोन्स के अंदर आपने sketch बनाना स्टार्टिंग में। तो अगर आपको ज़्यादा डिटेलिंग का काम करना है तो धीरे धीरे उन टोन्स का इस्तेमाल करके आपने ज़्यादा टोन्स फिल करनी है, धीरे धीरे आपको पता चल जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे काफ़ी बोल्ड काम कर रहा हूँ, जहाँ पे हमें डार्क की ज़रूरत है वहाँ पे डार्क लगा रहा हूँ, तो बाकी चीज़ें जो है मैं बिल्कुल वाइट छोड़ रहा हूँ, मिडल टोन कहीं पे ज़्यादा नहीं लगा रहा हूँ। जैसे ये मफलर है उसके गले में तो हम डार्क शेड लगा रहे हैं। धीरे धीरे हम उस चीज़ को देख रहे हैं कि एक्स्ट्रा डार्क है वहाँ पे, लेकिन हम हल्की सी शेड कर रहे हैं, एक्स्ट्रा डार्क कहीं पे भी नहीं है। मतलब आपको ये चीज़ देखना है कि आपकी जो हैंडलिंग है वो सॉफ्ट रहे, आपको हार्ड पेंसिल कहीं पे भी नहीं चलानी, हार्ड स्ट्रोक कहीं पे भी नहीं लगाने। जैसे आपको बहुत ज़्यादा डार्क लग रहा होगा वहाँ पे, तो यहाँ पे हम इतना ज़्यादा डार्क नहीं लगा रहे हैं, सॉफ्टली डार्क लगा रहे हैं, राइट। तो इन चीज़ों के ऊपर आपने गौर करना है, अपने sketch को दो या तीन टोन्स के अंदर आपने फिनिश करना है। हल्का सा जैसे यहाँ पे बैकग्राउंड है तो मैं वो ऐड कर रहा हूँ इसमें, इससे थोड़ा सा sketch में आपकी जान आएगी, आपका थोड़ा सा sketch थ्री डी लगेगा और आपका जो लेवल है वो भी आपको थोड़ा सा लाइन ड्राइंग से बेटर लगेगा, आपकी स्केचिंग में इम्प्रूवमेंट लगेगा। तो ये था हमारा एक एडवांस लेवल का sketch जो कि आपकी रफ स्केचिंग से थोड़ा सा बेटर है। जब भी आप रैपिड स्केचेस करते हैं तो बहुत ज़्यादा रफ करते हैं, आप इनकम्प्लीट छोड़ते हैं। यहाँ पे हमने इनकम्प्लीट भी नहीं छोड़ा और उसको बहुत ज़्यादा ड्राइंग की तरफ भी नहीं लेके गई, यानी कि आपको थोड़ा सा हाई लेवल स्केचिंग करनी है। तो इस तरीके से ही आप अपनी स्केचिंग को इम्प्रूवमेंट लेके आ सकते हैं, उसमें अपने स्टाइल में चेंजेस ला सकते हैं। तो ऐसे स्टाइल में काम करके देखिए, आपको ज़रूर मज़ा आएगा। Thank you so much for watching this video.